सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका GURUJI WORLD 2.0 में। साथियों 51 प्रश्नों में स्टेटिक जीके का संपूर्ण निचोड़ आप लोग देखोगे इस क्लास के माध्यम से। यानी कि स्टेटिक जीके का अगर कोई कला और संस्कृति से संबंधित प्रश्न बनेगा तो वो भी इस क्लास में देखोगे। पुस्तकों और लेखकों से संबंधित भी इस क्लास में आपको देखने को मिलेंगे क्वेश्चंस। पुरस्कारों से संबंधित जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है और उनके मुख्यालय है, उन सभी यानी कि सभी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो कुल मिलाकर कुल मिलाकर बात करें साथियों, क्लास आपकी शुरू हो चुकी है और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि जो हॉर्नबिल त्योहार है एक प्रसिद्ध आदिवासी त्योहार है, ये भारत के इनमें से किस पूर्वोत्तर राज्य में मनाया जाता है। यानी कि जो प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है वो इतना पूछा जा रहा है कि हॉर्नबिल त्योहार कहाँ पर मनाया जाता है, तो यह नागालैंड में मनाया जाता है। इस प्रकार आपका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। अब अगले नंबर का प्रश्न देखिए कि ओणम जो है साथियों, ओणम ये कहाँ पर मनाया जाता है ये त्योहार कर्नाटक में, महाराष्ट्र में, केरल में या गुजरात में। तो ओणम की बात करें तो ये तो साथियों कहाँ पर मनाया जाता है, केरल में मनाया जाता है, इसलिए इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है, आपको ध्यान रखना है। बात करें जब केरल में ओणम त्योहार मनाया जाता है तो वहां पर रेस का भी आयोजन किया जाता है, नौका रेस का वहां पर आयोजन किया जाता है। यह त्यौहार क्यों मनाया जाता है, तो जो फसलों की खेती यानी कि जो फसल होती है, जो खेती होती है, इसकी खेती की फसल को अच्छा करने के लिए कि अच्छी उपज हो, इसलिए केरल में ओणम त्यौहार मनाया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि किसको यानी कि किस त्यौहार को प्रकाश का त्यौहार कहा जाता है, क्रिसमस को, मकर संक्रांति को, दिवाली को या गुड़ी पड़वा को। तो आप सभी लोगों को यहाँ पर याद रखना है कि दीपावली को, दिवाली को कौन सा त्यौहार कहा जाता है, ये प्रकाश का त्यौहार कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। उसके बाद देखिए कि रण उत्सव साथियों कहाँ पर मनाया जाता है, किस राज्य में रण उत्सव का आयोजन किया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो रण उत्सव की बात करें तो ये तो गुजरात में मनाया जाता है, इसलिए आपका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। उसके बाद देखिए कि जल्लीकट्टू आपसे पूछा जा रहा है क्या है, जल्लीकट्टू कहाँ पर मनाया जाता है, तो, तो तमिलनाडु में मनाया जाता है। ये है क्या, ये इसकी अगर बात करें तो सांड को वश में करने के लिए एक लोकप्रिय खेल है जो कि सांडों से संबंधित है। तो ये कहाँ पर मनाया जाता है, ये तमिलनाडु में मनाया जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि पुष्कर मेले का आयोजन पुष्कर में किया जाता है, ये किस जिले में स्थित है। तो पुष्कर की अगर बात करें साथियों, ये कहाँ पर स्थित है, पुष्कर मेला कहाँ पर लगता है, ये आपसे साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो पुष्कर ये कहाँ पर स्थित है, ये तो अजमेर में स्थित है, ठीक है। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है कि पुष्कर कहाँ पर मेला लगता है, तो अजमेर में लगता है, ये भी आप लोग को ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि कथकली भारतीय नृत्य नाटक का एक रूप जिसका आरंभ भारतीय राज्य में हुआ है, तो कथकली किससे संबंधित है, कथकली कहाँ पर किया जाता है, बताइए।
देखिए यहाँ पर अगर शास्त्रीय नृत्य की बात करें तो तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम है। ओडिशा की बात करें तो ओडिशी है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो कथक जो है उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। मणिपुर की अगर बात करें तो मणिपुरी का शास्त्रीय नृत्य मणिपुर का मणिपुरी नृत्य हो जाएगा और आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कुचिपुड़ी नृत्य है। ये सारी बातें आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं यहाँ पर साथियों कथकली की, तो कथकली कहाँ का एक नृत्य है? तो केरल का नृत्य है, ये आपको ध्यान रखना है। और मोहिनीअट्टम कहाँ का है? तो ये भी केरल का ही एक नृत्य है। उसके बाद देखिए कि नौटंकी किस राज्य का एक लोक नृत्य है? तो साथियों नौटंकी कहाँ पर की जाती है? ये एक लोक नृत्य है। और किस राज्य का ये लोक नृत्य है? तो उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस राज्य में तमाशा नृत्य का आयोजन किया जाता है? यह तमाशा नृत्य कहाँ के लिए प्रसिद्ध है? तो ये तो महाराष्ट्र में किया जाता है तमाशा नृत्य। तमाशा नृत्य कहाँ किया जाता है? महाराष्ट्र में किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि बिहू नृत्य किस भारतीय राज्य का एक लोक नृत्य है? बिहू की अगर साथियों यहाँ पर बात करें तो कहाँ का लोक नृत्य है, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए अरुणाचल प्रदेश की अगर बात करें तो मुखौटा नृत्य कहाँ किया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में किया जाता है। हरियाणा की अगर बात करें तो धमाल नृत्य कहाँ किया जाता है? हरियाणा में किया जाता है। और अगर बिहू नृत्य की बात करें तो ये तो असम में किया जाता है, इसलिए इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। उसके बाद देखिए कि घूमर जो है ये कहाँ का पारंपरिक एवं उत्साहपूर्ण लोक नृत्य है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर साथियों आपको ध्यान रखना है कि जो घूमर साथियों एक नृत्य है ये राजस्थान का एक नृत्य है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए कि भरतनाट्यम की उत्पत्ति किस राज्य में हुई है? तो भरतनाट्यम की उत्पत्ति किस राज्य में हुई है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि तमिलनाडु का एक नृत्य है, कौन सा भाई? भरतनाट्यम है, तो इसलिए इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर है, गरबा नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो गरबा कहाँ पर किया जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए भाई। तो बात करें गुजरात में किया जाता है गरबा नृत्य, तो ये गुजराती नृत्य आपका कहलाएगा। कौन सा नृत्य? गरबा नृत्य। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी के साथ हैं बिल्कुल सही उत्तर है आपका। उसके बाद देखिए कि इनमें से किस संगीत वाद्य यंत्र में कीबोर्ड होता है, यानी कि इनमें से किस संगीत वाद्य यंत्र में कीबोर्ड होता है? घटम में, संतूर में, या आपका हारमोनियम में, या शहनाई में। तो ये प्रश्न आपके लिए साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हारमोनियम में क्या होता है, कीबोर्ड जैसा होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि इनमें से कौन प्रसिद्ध संतूर वादक है, तो संतूर वादक से संबंधित कौन है, इनमें से चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो बताने की कोशिश कीजिए। तो बात करें अगर शिव कुमार की, तो ये कौन है साथियों? ये संतूर वादक है, यानी कि संतूर से संबंधित हैं।
अगले नंबर का प्रश्न है कि प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो ये भी प्रश्न साथियों इंपॉर्टेंट है, बताने की कोशिश करेंगे। तो शहनाई वादक की अगर बात करें, इनमें से शहनाई वादक कौन हो जाएंगे? तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादक हैं, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर सी। अगले नंबर का प्रश्न है कि उस्ताद अमजद अली खान निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र के वादक हैं? यानी कि उस्ताद अमजद अली किससे संबंधित है? बांसुरी से, सरोद से, शहनाई से या संतूर से? बताइए भाई। तो एक नाम मैं आपको बता रहा हूं, हरि प्रसाद चौरसिया का नाम। तो ये तो बांसुरी वादक है हरि प्रसाद चौरसिया। अगर बात करें साथियों शहनाई की, तो शहनाई वादक अभी मैंने आपको बताया था उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। अगर बात करें साथियों संतूर वादक की, तो शिव कुमार कौन है? संतूर वादक हैं। और बात करें अगर उस्ताद अहमद अली खां की, तो ये तो सरोद वादक हैं। इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से वाद्य यंत्र कौन सा वाद्य यंत्र हरिप्रसाद चौरसिया से संबंधित है? तो हरिप्रसाद चौरसिया के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये तो बांसुरी वादक हैं, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर आपका क्या हो जाता है भाई? ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सितार वादक नहीं है, लेकिन उससे महत्वपूर्ण बात यह है कि इनमें से कौन-कौन सितार वादक है उनके नाम आपको ध्यान रखना है। तो बात करें अनुष्का शंकर की, तो ये तो सितार वादक हैं। अगर बात करें साथियों उस्ताद विलायत खां की, तो ये भी सितार वादक हैं। और रविशंकर की बात करें तो ये भी सितार वादक हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि शिव कुमार शर्मा की बात करें तो ये तो साथियों संतूर वादक है, मैंने आपको बताया था। तो प्रश्न का सही उत्तर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। अब मैं आपको फिर से रिवीजन करा रहा हूँ, सितार वादक कौन कौन है, जिसके पंडित रविशंकर हैं, उस्ताद विलायत खां हैं, अनुष्का शंकर हैं, निखिल बनर्जी हैं, ये सब कौन है? ये सब सितार वादक हैं, संबंधित हैं। संतूर वादक की बात करें तो पंडित शिव कुमार शर्मा, भजन सोपोरी, ये कौन है? ये दोनों ये संतूर वादक हैं। तबला वादक की अगर बात करें तो अल्लाह रखा खां तबला वादक हैं, लतीफ़ खां तबला वादक हैं, गुदई महाराज तबला वादक हैं और जाकिर हुसैन तबला वादक हैं। बांसुरी वादक की अगर बात करें तो हरि प्रसाद चौरसिया बांसुरी वादक हैं, पन्ना लाल घोष कौन है भाई? बांसुरी वादक है। तो इतनी बात भी आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद देखेंगे कि मधुबनी कला किस भारतीय राज्य से संबंधित है। तो मधुबनी कला की अगर बात करें साथियों तो ये तो बिहार से राज्य से संबंधित है, इसलिए सही उत्तर आपका क्या हो जाता है? ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि कौन सा भारतीय शहर कढ़ाई की कला यानी कि चिकनकारी के लिए प्रसिद्ध है? तो चिकनकारी साथियों किस शहर की प्रसिद्ध है? तो बच्चा कहेगा लखनऊ की प्रसिद्ध है। तो सभी लोग जानते हैं कि चिकनकारी कहाँ की प्रसिद्ध है? लखनऊ की प्रसिद्ध है। और लखनऊ में ही छोटा इमामबाड़ा और बड़ा इमामबाड़ा है, ये दोनों बातें आपको ध्यान रखना है। अगले नंबर का प्रश्न है कि इनमें से कौन सी पुस्तक डॉक्टर अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी गई? तो कौन सी उस पुस्तक का नाम आपको बताना है कि जो डॉक्टर अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी गई। तो द लाइफ ट्री की अगर बात करें, ये एक ऐसी पुस्तक है जो किसके द्वारा लिखी गई? अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखी गई, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि पुस्तक इंटरप्रेटर ऑफ मॉलडीज द्वारा लिखी गई कौन सी है, बताइए।
चलिए, ये पुस्तक जो है, जो जिसका नाम है इंटरप्रेटर ऑफ मॉलडीज, ये किसके द्वारा लिखी गई ये आपको बताना है। तो झुम्पा लाहिड़ी का नाम आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। झुम्पा लाहिड़ी की पुस्तक का नाम क्या है? इंटरप्रेटर ऑफ मालडीज है। अगले नंबर का प्रश्न है कि रिपब्लिक आपसे पूछी जा रही है कि रिपब्लिक के लेखक कौन है। तो रिपब्लिक के लेखक की अगर बात करें तो प्लेटो जो है ये रिपब्लिक के ही लेखक हैं। ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है, आपको ध्यान देना है। अगले नंबर का प्रश्न है कि पहला विश्व पर्यावरण दिवस किस वर्ष में मनाया गया था, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो अगर पहले विश्व पर्यावरण दिवस की बात करें तो साथियों कब मनाया गया था? 1974 में मनाया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है। तो साथियों स्टैटिक जीके के जितने भी टॉपिक यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, हर एक टॉपिक से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न को उठाया गया है तो आपकी परीक्षा को फतेह करने के लिए। तो आप सबका भी कर्तव्य बनता है कि इस वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को एक बार शेयर जरूर कर दें, क्योंकि शेयर करने से साथियों हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। तो चलिए भाई क्लास को दोबारा से यहाँ पर देखते हैं कि 26वें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर है कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है। तो 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। अगला देखिए कि राष्ट्रीय खेल दिवस आपसे पूछा जा रहा है कि कब मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय खेल दिवस की अगर बात करें तो ये तो 29 अगस्त को मनाया जाता है। कौन सा दिवस? राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को। उसके बाद देखिए कि भारत में सेना दिवस कब मनाया जाता है। तो भारत में सेना दिवस की बात करें तो ये तो 15 जनवरी को मनाया जाता है, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर जो है वो ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाता है, यानी कि 15 जनवरी। चलिए चलिए भाई, तो 15 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय सेना दिवस मनाया जाता है। अगर वायु सेना दिवस पूछ लें, यानी कि भारतीय वायु सेना दिवस कब मनाया जाता है, तो 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। और भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को मनाया जाता है। ये दोनों बातें भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए कि 20 फरवरी को इनमें से कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो 20 फरवरी की अगर बात करें तो विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है? 20 फरवरी को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। उसके बाद देखिए कि भारत का संविधान दिवस यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन डे किस दिन को मनाया जाता है? तो 26 नवंबर आपको ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि जो संविधान है साथियों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ था, इसी वजह से 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद देखिए कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो विश्व जनसंख्या दिवस की शुरुआत कब हुई? 1989 में इसकी शुरुआत हुई, ये आपको ध्यान रखना है। और ये दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 जुलाई को ये दिवस मनाया जाता है। कौन सा विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है संयुक्त राष्ट्र का यानी कि यूनाइटेड नेशन का मुख्यालय, बताइए।
देखिए, बात करें आपसे अलग अलग तरह से पूछे जाते हैं मुख्यालय, जैसे कि राष्ट्रमंडल अगर का मुख्यालय पूछ ले तो लंदन में राष्ट्रमंडल का मुख्यालय है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा में विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय है। वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वॉशिंगटन डीसी में वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय है। लेकिन बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ पर है साथियों, तो न्यूयॉर्क सिटी में संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए कि संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख अंग आपको बताना है कितने हैं। तो संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन के जो प्रमुख अंग है वो कितने हैं? छह हैं, आपको ध्यान रखना है। इनमें से कौन सा विश्व व्यापार संगठन का पूर्ववर्ती था? इनमें से कौन सा विश्व व्यापार संगठन का पूर्ववर्ती था? तो कौन सा साथियों? व्यापार एवं शुल्क पर सामान्य करार, ये साथियों विश्व व्यापार संगठन का पूर्ववर्ती था। अगला प्रश्न देखिए कि विश्व व्यापार संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो साथियों अभी मैंने आपको बताया था कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। और जिनेवा कहाँ पर है? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? दोबारा से वही प्रश्न आ गया। तो जिनेवा में स्थित है, यानी कि स्विट्जरलैंड के जिनेवा में क्या स्थित है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर। अगला देखिए कि विश्व पर्यटन यानी कि विश्व पर्यटन संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा कि विश्व पर्यटन संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? स्पेन में स्थित है, स्पेन के मैड्रिड में स्थित है। ये सारी बातें साथियों आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके बाद देखिए कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। यूनेस्को की अगर बात करें तो संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन के मुख्यालय की बात चल रही है। तो साथियों कहाँ पर स्थित है? ये तो फ्रांस के पेरिस में स्थित है, यानी कि आंसर आपका जो जाता है वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि यूनेस्को का गठन कब किया गया था, तो 1945 में यूनेस्को का गठन किया गया था। अगले नंबर का प्रश्न है कि यूनेस्को की फुल फॉर्म एक तरह से आपसे पूछी जा रही कौन सी है? तो यूनेस्को की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो क्या हो जाएगी भाई, आपको ध्यान रखना है यहाँ पर आपका राइट आंसर जो होगा वो United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। साथियों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आपको ध्यान देना है इन सभी क्वेश्चंस के ऊपर। अगला प्रश्न देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना को कब हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना कब हुई थी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ नव, उन्नीस सौ उन्नीस को की गई थी। दिन क्या था? 28 जून 1919 को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना हुई थी। यह बात आपको ध्यान रखना है। अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि सार्क का विस्तार, जैसे कि अभी आपसे यूनेस्को के बारे में पूछा गया था, अब उसी प्रकार आपसे पूछा जा रहा है सार्क के बारे में। तो सार्क की स्थापना की बात करें तो 1985 में बांग्लादेश के ढाका में इसकी स्थापना हुई। अगर संस्थापक देशों की बात करें तो बांग्लादेश है, भारत है, भूटान है, मालदीव है, नेपाल है, पाकिस्तान है और श्रीलंका है। तो ये इसके संस्थापक देश हो जाएँगे। अगर सार्क की बात करें साथियों तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि South Asian Association for Regional Cooperation क्या हो जाएगा, ये सार्क का विस्तृत रूप हो जाएगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर बताने की कोशिश कीजिए कि वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। तो शुरू में भी मैंने आपको बताया था कि वॉशिंगटन डीसी में साथियों वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय है, यानी कि यूएसए में, अमेरिका में वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय है, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन आसियान के संस्थापक देशों में से एक है। तो आसियान की स्थापना की अगर बात करें तो उन्नीस सौ सड़सठ में तो इसकी स्थापना हुई थी। आसियान के संस्थापक देशों की अगर बात करें तो इंडोनेशिया हो जाएगा, मलेशिया हो जाएगा, फिलीपींस हो जाएगा, सिंगापुर और थाईलैंड हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर साथियों क्या इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा, मैंने यहाँ पर मलेशिया का भी नाम बोला था, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि विश्व बैंक की स्थापना कब की गई थी, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो कौन से विश्व युद्ध के बाद की गई थी, ये तो दूसरे विश्व युद्ध के दौरान ही की गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि वर्ल्ड बैंक की स्थापना जो की गई थी वो दूसरे विश्व युद्ध यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच हुई होगी, ये आपको ध्यान रखना है। जबकि गठन अगर बात करें तो गठन कब हो गया था, गठन 1944 में ही हो गया था वर्ल्ड बैंक का। ठीक है साथियों, चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि इनमें से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। तो बात करें साथियों वॉशिंगटन डीसी में किसका हेडक्वार्टर है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड अर्थात आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहां पर स्थित है, वॉशिंगटन डीसी में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा साथियों अगर बात करें यूरोपीय सेंट्रल बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है तो जर्मनी में स्थित है। और आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन की अगर बात करें तो इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में है। दोनों बातें आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि विश्व बौद्धिक संपदा का मुख्यालय कहां पर स्थित है, टोक्यो में, बीजिंग में, पेरिस में या जिनेवा में। तो विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय जो स्थित है वो जिनेवा में स्थित है। कहां पर स्थित है, जिनेवा में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। चलिए भाई अगले नंबर का प्रश्न है कि जी सेवन क्या है। आपने सुना होगा जी सेवन क्या है, तो जी सेवन साथियों क्या है। जी सेवन की बात करें इसका गठन 1975 में हो गया था। जी सेवन की बात करें तो इसको ग्रुप ऑफ सेवन कहा जाता है, ग्रुप ऑफ सेवन कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर बात करें इसमें कौन कौन से देश शामिल है, सात देश शामिल है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, यूनाइटेड किंगडम है, जापान है, संयुक्त राज्य अमेरिका है और कनाडा। ये सात देश इसमें जी सेवन में शामिल हैं। तो बात करें इसका राइट आंसर क्या होगा कि इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा घोषित विश्व की सात उन्नत अर्थव्यवस्थाएं इसमें शामिल हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का पूरा नाम आपसे पूछा जा रहा है, यानी कि फुल फॉर्म आपसे पूछी जा रही है डब्ल्यू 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 एफ की।
तो बात करें वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ, यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। अगर बात करें डब्ल्यू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ की स्थापना कब हुई, तो कहाँ पर हुई साथियों? स्विट्जरलैंड में इसकी स्थापना हुई, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाता है। उसके बाद देखिए अड़तालीसवें उनचास नंबर का प्रश्न है कि भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब की गई? तो भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में की गई, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। कब की गई? अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में की गई, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर आपका क्या हो जाता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए कि ओपेक का हेडक्वार्टर आपसे साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो ओपेक का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है ये आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए भाई। चलिए साथियों बात करें ओपेक में कितने देश हैं, तो ओपेक में तेरह देशों का संगठन है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें साथियों ओपेक का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है, तो वियना में इसका हेडक्वार्टर स्थित है, ये दोनों बातें आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जिनका उत्तर जा रहा है बिल्कुल करेक्ट आंसर है, यानी कि ओपेक का हेडक्वार्टर अगर ऑस्ट्रिया आ जाए तो ऑस्ट्रिया उत्तर होगा, ऑस्ट्रेलिया नहीं बल्कि ऑस्ट्रिया के वियना में इसका हेडक्वार्टर है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगले नंबर का प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड आईएमएफ का हेडक्वार्टर साथियों कहां पर स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? अमेरिका में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ये थे साथियों स्टैटिक जीके के इक्यावन अति महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद करता हूँ क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा आप सभी लोग। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।